Hello friends, मेरा नाम है नरेश और आप देख रहे हैं आपका चैनल INFO MASTI। जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया है कि बहुत टाइम के बाद MCD ने भी वैकेंसी निकाल दी है, वो भी गेस्ट टीचर्स के लिए, SSA वाली, सर्व शिक्षा अभियान वाली। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, मैं पूरा प्रोसीजर बताने वाला हूं कि आप कैसे स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को भरोगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और कैसे कैसे हमें डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है और कैसे हमें फॉर्म को भरना है। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो स्टार्ट कर देते हैं बिना किसी देरी के। तो पहले डॉक्यूमेंट के ऊपर बात करते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो सिंपल से आपको एक पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो चाहिए, वो भी 400 KB से नीचे होने चाहिए। तो काफ़ी 400 KB होते हैं तो आप उसको नीचे कर देना, जैसे कि 102 KB का है, ठीक है। और एक वन डॉक्यूमेंट चाहिए जो कि PDF file में होना चाहिए, जिसमें आपका 10th का, 12th का और जो भी आपने NTT कर रखा है या डिग्री कर रखी है वो सर्टिफिकेट इसके अंदर होना चाहिए। अब वो कैसे बनाना है आपको, तो कैम इसके अंदर एक एप्लीकेशन होती है, उसके थ्रू भी बना सकते हो या फ़ोन से फ़ोटो क्लिक करके उसकी PDF file बना सकते हो। एक सिंगल फाइल बनानी है आपको। तो ये देख सकते हो मैंने एक पूरी सिंगल फाइल बना रखी है, तो आपको मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। अगर ये फाइल नहीं बने आपसे किसी भी कारण से तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं आपके लिए हेल्प कर दूंगा कि इसको कैसे बनाया जा सकता है। तो यहाँ देख सकते हो, ये देखो, ये इनका 10th का है सर्टिफिकेट, इसमें 10th का डालना है और 12th की मार्कशीट, ठीक है। और नीचे आएंगे, ये जहाँ भी आपने NTT कर रखा है या कुछ भी कर रखा है तो वो डॉक्यूमेंट्स आ जाएंगे अपलोड। और अगर आपकी कास्ट SC ST OBC है तो आप कास्ट सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हो इसके अंदर। और एक वन फाइल बनानी है और इसकी जो वेट है इसका, मतलब इसकी जो फाइल का साइज़ है वो ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। ये 2 MB का है तो आपको और कम करना है, क्योंकि 2 MB के फाइल में भी कभी कभार वो एरर दे रहा है कि document not uploaded, please try again. तो इसलिए इसको कम करना है, 1 MB से भी नीचे करना है या 1.5 MB तक, ठीक है। तो ऑनलाइन आप कम कर सकते हो। तो आपको सिंपली गूगल क्रोम ऑन कर लेना, आप इसे अपने फ़ोन के थ्रू भी कर सकते हो। तो यहाँ मैं आ जाता हूँ, यहाँ पहले गूगल सर्च कर लेता हूँ, गूगल टाइप कर लेता हूँ। गूगल पे आने के बाद आपको सिंपली यहाँ लिखना है south delhi MCD। तो यहाँ आप अपने फ़ोन से भी लिख सकते हो ये चीज़ें। तो मैं इसको पहले क्रॉस करता हूँ और यहाँ टाइप कर देता हूँ south delhi MCD। तो साउथ दिल्ली डालने के बाद आप यहाँ देख सकते हो आ गया जो पहला लिंक, इस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ देख सकते हो South Delhi Municipal Corporation MCD online, इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो ये काफ़ी टाइम से कमेंट भी आ रहे थे कि सर ये फेक वैकेंसी है क्या है। ये जेन्युइन वैकेंसी है, फेक नहीं है। आपको बस इसी वेबसाइट पे आना है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको फॉर्म को भरना है। तो यहाँ देख सकते हो ये हम ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं SDMC, ठीक है। ये थोड़ा सा सर्च करेगा क्योंकि एक पॉपअप आएगा यहाँ, तो उसका हमें वेट करना है। जैसे ही वो पॉपअप आएगा तो सिंपली उसको हमें क्रॉस कर देना है। तो थोड़ा सा हमें वेट करना है। तो इसको ना मॉर्निंग के टाइम या इवनिंग के टाइम भरना, और 31 जनवरी लास्ट डेट है, उससे पहले आपको भर लेना है। तो यहाँ देख सकते हो पॉपअप विंडो आ चुकी है, आपको सिंपली क्रॉस बटन पर क्लिक करना है, तो जिससे ये क्रॉस हो जाए और हम आगे बढ़ जाएँ। तो यहाँ देख सकते हो मैं पहले क्रॉस बटन पर क्लिक करके इसको क्रॉस कर देते हैं और सिंपली नीचे आना है आपको।
नीचे आना जॉब सेक्शन के अंदर देख सकते हो, थोड़ा सा ऊपर आएंगे, यहाँ लिख सकता है, लिखा हुआ है SDMC jobs, इस पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली थोड़ा सा वेट करना है। थोड़ा सा वेट करने का यहाँ देख सकते हो नीचे आ चुका है अवेलेबल वैकेंसी क्या है एजुकेशन डिपार्टमेंट के लिए nursery teacher fix monthly allowance मतलब फिक्स सैलरी है, उसके अंदर कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे 123 वैकेंसी है और 14 जनवरी से ये फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और 31 जनवरी लास्ट डेट है 5 बजे तक, 5:30 तक। तो सिंपली अप्लाई बटन पर क्लिक कर देंगे। अप्लाई बटन पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपल सा एक फॉर्म है, ज़्यादा बड़ा फॉर्म नहीं है, तो इसमें जल्दी जल्दी हम देख लेते हैं। आपको सिंपली एप्लीकेंट का नाम जिसके नाम से भर रहे हो और फादर या हस्बैंड का नाम, अगर मैरिड हो तो हस्बैंड का नाम लिखना है, अदरवाइज फादर का नाम लिख देना। मैरिटल स्टेटस आपको बता देना, मैरिड हो अनमैरिड हो, तो ये मैरिड है। और जेंडर आपको ओनली फीमेल का, क्योंकि ये फीमेल कैंडिडेट ही इस फॉर्म को भर सकते हो, तो फीमेल आ जाएंगे। कैटेगरी आपको चूज़ कर लेना, अगर आप जनरल हो तो UR आ जाएगा, वरना SC ST OBC हो तो सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। और सर्टिफिकेट लगाना ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ एज बता देना आपको 1 जनवरी 2022 से आपकी कितनी एज हो चुकी है, मंथ और डेज बता देना है, ठीक है। यहाँ हम डेट ऑफ बर्थ हम सिलेक्ट कर लेते हैं। रिलीजन बता देना आप हिंदू मुस्लिम सिख, तो ये हिंदू है तो यहाँ हिंदू लिख देते हैं। आपका जो भी रिलीजन हो आप वो लिख सकते हो, तो यहाँ मैं हिंदू लिख देता हूँ, जैसे कि ये हिंदू है। हिंदू लिखने के बाद आपको सिंपली नीचे आना है, सिलेक्ट पर्सन ऑफ डिसेबिलिटी, तो आपको नो कर देना, अगर है तो येस करना, वरना नो कर देना है। और आपको सिंपली ईमेल आईडी डालना है, तो ईमेल आईडी यहाँ डाल देते हैं जो भी इनकी ईमेल आईडी है, और एक कॉन्टैक्ट नंबर डालना है। परमानेंट एड्रेस डालना है, आपके जो भी आधार कार्ड पे एड्रेस लिखा हो वो आप एड्रेस डाल सकते हो, अगर सेम है तो सेम डालना है, अगर अलग अलग है आपका कम्युनिकेशन एड्रेस तो अलग अलग भी डाल सकते हो। और सिंपली पिन कोड डालना है और सिटी टाइप करके थोड़ा सा नीचे आ जाना है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है एजुकेशन इन्फॉर्मेशन, तो क्वालिफिकेशन आपको लिख देनी कि आपने 10th आपने कहाँ से करी है, CBSE से करी है, इन्होंने 2012 में 10th की थी। और कितने मार्क्स, मैं ऐसे ही भर रहा हूँ, आप अपने हिसाब से भरना है। तो टोटल मार्क्स 500 का है तो 500 आ जाएगा। आपका ग्रेडिंग सिस्टम है तो देख लेना आपके कितने सब्जेक्ट हैं और कितने कितने मार्क्स के हुए थे। तो जैसे कि 5 सब्जेक्ट थे तो 5 पर 100 100 मार्क्स के थे तो 500 मार्क्स हो जाएगा। मार्क्स ऑब्टेन, तो आपका ग्रेडिंग सिस्टम होगा तो सिंपली उसको 9.5 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका परसेंटेज आ जाएगी, ठीक है। और आपको अगर मार्क्स पता करना है तो सिंपली 9.5 से मल्टीप्लाई करके ही आपको मार्क्स पता करना पड़ेगा आपको। और टोटल मार्क परसेंटेज में आपको सिंपली जो भी परसेंटेज आपको पॉइंट में आएगी, जैसे 5.8 है तो उसको सिंपली 9.5 से मल्टीप्लाई करके आपकी यहाँ परसेंटेज आ जाएगी। सिंपली आप 12th वाले की बात कर लेते हैं। 12th वाले में CBSE में कर रखी इन्होंने 2014 में कर रखी है। टोटल मार्क्स उसमें दिए थे ऑलरेडी और इनकी परसेंटेज निकाल लेंगे। सिंपली मार्क्स ऑब्टेन को डिवाइड कर देंगे टोटल मार्क्स से तो आपकी परसेंटेज आ जाएगी और इंटू 100 कर देंगे। अब इन्होंने SCERT से NTT कर रखी है 2016 से, ठीक है। मैक्सिमम मार्क्स इनका 950 था, 950 हम डाल देते हैं और मार्क्स ऑब्टेन इनके 788 मार्क्स ऑब्टेन थे, तो इनको डिवाइड करके हम परसेंटेज निकाल लेते हैं। 82 पॉइंट कुछ समथिंग इनकी परसेंटेज थी, वो हम पूरी परसेंटेज यहाँ लिख देंगे। अगर आपको पॉइंट में भी है तो वहाँ पॉइंट लिखना ज़रूरी है। अब आपको सिंपली आपको अपना फ़ोटो, पासपोर्ट साइज एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है, जैसे कि इनकी पासपोर्ट साइज फोटो हम सेलेक्ट कर लेते हैं और चूज़ फाइल पे क्लिक करके जो भी डॉक्यूमेंट वन फाइल डॉक्यूमेंट थी उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है 100 MB से छोटा होना चाहिए, बट 100 MB बहुत हो जाता है, तो आपको सिंपली 1 MB या 2 MB से नीचे ही रखना, तो जल्दी अपलोड हो जाएगा। और सबमिट बटन पर हम क्लिक कर देंगे। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है, ये थोड़ा बफर करेगा। और यहाँ देख सकते हो एक एरर आ चुका है, जो एरर आता है document PDF not uploaded try again. तो इसका सोल्यूशन मिलेगा, आप टेंशन मत लो, पूरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखो। तो इसके सोल्यूशन के लिए आपको सिंपली जो भी PDF file है उसको कम MB का करना है, 2 MB का था वो, कुछ और MB इसको कम कर देते हैं हम और फिर अपलोड करते हैं और फिर आपका ईजी तरीके से अपलोड हो जाएगा। हम अपनी PDF file को कम साइज़ में करते हैं, तो कम साइज़ में करने के लिए आपको सिंपली गूगल का सहारा लेना है। तो गूगल पे आना है और यहाँ लिख देना PDF resize application. ये साइट है, वेबसाइट है, बहुत अच्छी वेबसाइट है, इस पर क्लिक करना है और जो पहला लिंक आएगा कंप्रेस PDF, उस पर हमें क्लिक कर देना है। थोड़ा सा वेट करना है, सिलेक्ट PDF file, इस पर क्लिक करना है और जहाँ भी आपने सेव कर रखी है अपनी फाइल को, जो फाइल आप अपलोड कर रहे थे, जिस फाइल के थ्रू डाउनलोड अपलोडिंग में एरर आ रहा था, उसी फाइल को आपको सिलेक्ट कर लेना है यहाँ। तो थोड़ा सा ये बफर करेगा, थोड़ा सा मेरा नेट स्लो चल रहा है, आपका जिस हिसाब से नेट की स्पीड होगी उस हिसाब से ये काम करेगा। तो यहाँ दोबारा क्लिक कर देते हैं, अगर ये काम ना करे तो दोबारा आपको सिलेक्ट PDF file पे आपको क्लिक कर देना है। सिलेक्ट PDF file पे क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा वेट करेंगे, तो यहाँ देख सकते हो आपने जहाँ आपने वो फाइल को सेव कर रखा है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैंने ये सेव कर रखा है, इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे और इस पर कंप्रेस PDF को हम सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये 1-1.5 MB की होगी तो ईजी तरीके से अपलोड हो जाएगी। 2 MB से ऊपर की होती है तो ये ज़्यादा टाइम ले लेता है। तो देख सकते हो मेरी जो फाइल थी वो 2.338 MB की फाइल थी, जो कि हालांकि अपलोड हो जाना चाहिए क्योंकि उसने मैक्सिमम साइज़ 10 MB का दे रखा है, फिर भी ये एरर आ रहा है तो हमें और कम MB का कर लेना उसे, ठीक है। तो कम MB का करने के लिए आपको सिंपली इसी का सहारा लेना पड़ेगा, PDF compress PDF का, जो कि आप ऑनलाइन कर सकते हो। तो थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा, ये अपलोड हो जाएगी पूरी PDF उसके अंदर। अपलोड होने के बाद इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। तो ये 60 to 65 second percent हो चुका है ऑलरेडी, तो 70% हो चुका है। थोड़ा सा हमें वेट करना है, ये इस नेट की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। तो हालांकि मेरी नेट की स्पीड कम है क्योंकि मैं फ़ोन के थ्रू ही इसको कर रहा हूँ कनेक्ट करके, तो थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद आप यहाँ देख सकते हो ये अपलोड हो चुका है और ये कंप्रेसिंग हो रहा है PDF file को। तो थोड़ा सा हमें वेट करना है, तो नीचे आ जाएगा अपने। यहाँ देख सकते हो 2.38 MB हमारा जो कन्वर्ट हो चुका है 1.40 MB में। तो ये इजी तरीके से अपलोड हो जाएगी आपकी ये PDF file. तो इसको हमें सेव कर लेना है, तो यह किसी भी कंप्रेस नाम से सेव कर लेते हैं हम इसको।
सेव पे क्लिक कर देता हूँ और इसी फाइल को आप अपलोड करना है और ईजी तरीके से आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हो हमने दोबारा पूरे फॉर्म को भर लिया है और सबमिट बटन पे हमें क्लिक कर दिया है। तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। यहाँ देख सकते हो ऊपर साइड में ये गोल गोल घूम रहा है, हमें थोड़ा सा वेट करना है। करने के बाद आपका इस टाइप की PDF file आपको डाउनलोड हो जाएगी, जिसमें लिखा हुआ है South Delhi Municipal Corporation of Delhi. Side में आपका एप्लीकेशन नंबर है, ये एप्लीकेशन नंबर नोट डाउन करके रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ आपको अपने सिग्नेचर कर देना है। तो ये देख सकते हो मैंने ब्लर कर रखा है क्योंकि पूरी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ जाएगी जो जो आपने फॉर्म के अंदर भरा हुआ है, ठीक है। बट जो एप्लीकेशन नंबर है उसके थ्रू आप दोबारा से एप्लीकेशन प्रिंट कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना। Bye, take care.